गुरुग्राम विधानसभा सीट से बीजेपी प्रत्याशी मुकेश शर्मा ने कल अपने समर्थकों के साथ धूमधाम से नामांकन दाखिल किया। इस मौके पर केंद्रीय कैबिनेट मंत्री राव इंद्रजीत सिंह ने भी अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। नामांकन के दौरान मुकेश शर्मा के समर्थन में एक ऐतिहासिक रोड शो का आयोजन किया गया, जिसमें भारी भीड़ उमड़ पड़ी। इस रोड शो ने गुरुग्राम की राजनीति में हलचल मचा दी। वहीं मंच से राव इंद्रजीत सिंह और मुकेश शर्मा की गर्जना ने पूरे Haryana में गूंज पैदा कर दी। मुकेश शर्मा ने अपने भाषण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, Haryana के मुख्यमंत्री नायब सैनी और राव इंद्रजीत सिंह की प्रशंसा की। उन्होंने गुरुग्राम की जनता से मिल रहे अपार समर्थन के लिए आभार व्यक्त किया और कहा, अगर एक चाय बेचने वाले का बेटा देश का प्रधानमंत्री बन सकता है तो एक दूध बेचने वाले का बेटा गुरुग्राम का विधायक भी बन सकता है। उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी के दृष्टिकोण को साझा करते हुए कहा, यशस्वी प्रधानमंत्री का एक ही लक्ष्य है कि जो सबसे पीछे खड़ा है उसे सबसे आगे लाना है। मुकेश शर्मा के इस जोशीले भाषण और विचारों ने जनसभा में उपस्थित लोगों के दिलों में गहरी छाप छोड़ी। मुकेश शर्मा के नामांकन से पहले और बाद में गुरुग्राम की सड़कों पर उनके समर्थन में लोगों का सैलाब उमड़ पड़ा। उनकी जनसभाओं में मिल रहा प्यार और समर्थन अब चर्चा का विषय बन गया है। गुरुग्राम के विभिन्न हिस्सों में हो रही उनकी जनसभाओं में हजारों की संख्या में लोग शामिल हो रहे हैं, जो यह दर्शाता है कि मुकेश शर्मा की लोकप्रियता दिन प्रतिदिन बढ़ रही है।